हे फिंट्स तो काफी कुईक रिवीव में बात करते हैं इंडियन 2 एके हिंदुस्तानी 2 भी कह सकते हो क्योंकि हिंदी ओडियंस इस फिल्म को इसी नाम से जानती है जिसने मैं कह सकता हूं कि थेटर में तो नहीं लेकिन हिंदी ओडियंस की बीच अपनी जगा नायक फिल्म के काफी ज़दा पॉपिलर होने के बात बनाई थी हाला कि उसके पहले हिंदी बेल्टमेंस की जो कुछ भी फैन फॉल्विंग रहे उसके बार में मुझे नहीं पता लेकिन मेरी एच के बीच ये फिल्म नायक जैसी फिल्म के बहुत जादा फिमस हुई थी क्योंकि उस टाइ जिन्होंने अगें शंकर जैसे डिरेक्टर को मेरी नाजर में और भी काफी जादा उपर बठा दिया अफिर उसके बाद निकल कर आई आई जैसी फिल्म जिससे मैंने ये क्या करके छोड़ दिया के चलो उनका एक ड्रीम प्रोजेक्ट था जिसका वीजन उन्होंने बड़ करके इतनी जादा वो खहते हैं ना के बिहाइंड दस इंट चूडियो के साथ में पंगे हुए कि ये फिल्म अच्छा खासा लटक गई जिसके बाद फिर क्या था लाइका प्रोडिक्शन वालों की तरफ से जब कुछ एक्शन लिये गए तब जाकर कि ये फिल्म अब पहले ही इसके ट्रेलर को देख करके पूरी तरीके से खतम हो गई थी यानि शंकर जैसा नाम और उपर से काफी अच्छे लेगेसी को कंटिन्यू करते हुए सीक्वल पार्ट की अनॉंस्मेंट के बाद हाँ इस फिल्म के इंड में तीसरे पार्ट का भी ट्रेलर दिखाया जाता है जिसका मुझे लगता है कि पूरा का पूरा भुगदान ये फिल्म अपने सीक्वल के तौर पर करती है क्योंके देखा जाये तो यहां पर पूरा पार्ट बेसिकली एक फिलर ही लगता है जिससे देखकर के ये बात भी समझ आ जाती है कि फिल्म की पूरे वीजिन क सेकेंड बार्ट में ही समिटने की पूरी जिमेदारी ली गई थी लेकिन जबकि फिल्म के प्रडुक्शन काफी लंबा चलने की वज़े से जो इस पर अच्छे घास से बहुत ही जादा पैसे घर्च किये गए है लिटरली बहुत सारे जिसके लिए मैं फिल्म के डिर्क्ट लेकिन इस पूरी फिल्म के बजट को देख करके जो एक तरफ में मैंने पूरी फिल्म देखी है उसे देखकर के ये बात पता चलती है कि स्टूडियो को किस तरीके से लूट करके एक ऐसा सपना दिखाया गया जिसमें मुझे लगता है कि इतने ज्यादा पैसे लगानी की लेकिन खैर शंकर के साथ सत्कमल हसन के नाम को लेकर के इस फिल्म ने अपने काम पर बिल्कुल भी ओनिस्टी ना दिखाते हुए एक बेका डल और तीन घंटे का एक ऐसा टॉर्चर दिया है जो कि मुझे लगता है कि आउटडेटेट ओडियंस को ही पसंद आएगा है जी हाँ एक फास पेस जहाँ पर एडिटर बस अपनी एडिटिंग का कमाल दिखा करके ये बता रहा था कि देखो मुझे में कितना ज्यादा टैलेंट है और मैं आपको फिल्म को तीन घंटे होने के बावजुद भी बैट करके देखने लाइक बना करके दूँगा लेकिन उसके बाद इस फिल्म में जो कुछ भी होने लगता है वो आपने कई बार रिपीड मूड में देख रहा है जिन सब में इस फिल्म ने वो कहते हैं कि आसल मायने में उसकी आत्म ही निकाल करके बाहर फेक दिया नहीं कि जवान को अगर इससे कंपार करूं तर जवान में जि चोड़ इस फिल्ममें वाकिए जितने भी एक्टर्स थे उन्हें काम के नाम पर बस फिल्लिंग धा ब्लैंक्स जैसे एक्टिंग करनी थी जिसे उन लोगों करके इस फिल्म की स्क्रिप्ट को जैसे तैसे करकर और कोगयते ना कैसे विश्वरू रूप़म अईसी कुछ फि तेटर में नहीं लेकिन आपो गहते हैं कि टिपिकल साउथ की फिल्में मोबाइल में या फिर घर पर गभी बैट करके देख लो ये फिल्म भी बिल्कुल उसी कैटिगरी में फिट बैटती है जिसे थेटर में मैंने छेला है इसी शर्थ के साथ के अगला शो जो मैं देखना लांग लेक्स फिल्म का वो नहीं लगा था वरना इस फिल्म को मैं पूरा बिल्कुल भी ना जहलते वे खतम करने के मूड में था क्योंकि आज काम और प्रेशर बहुत सादा होता है जिससे अच्छा हुआ कि मुंबई में रहते वक्त मैंने कल ही निप्टा दिया था बाकि कि मैंने कहा है जैसे दैसे निकल जाती है लेकिन सेकेंड हाफ और फिल्म के एक्शन सीक्वेंस जो इतने जादा लंबे या फिर कहू कभी कभी डियरेक्टर भूल जा रहे थे कि चेजिंग सीन दिखाना है और बीच में फाइट जबरदस्ती की और वो बाड़ी वाला क्या इंगलता भाई क्यूं पता है कि डियरेक्टर ने इंटरनेट पर काफी ज़्यादा रिसर्च की है कि पुराने बुढ़े उस एज में अपनी बॉड़ी को किस तरीके से वा खहते ना कि मैंटेन करकर रखते थे लेकिन स्क्रीन पर अगर उसे दिखाना भी था तो ज़रा ढ दंग की चीजों को इंवल्फ करकर दिखाते तो काफी ज़्यादा अच्छा रहता क्योंकि मेरी नजर में ये एक ऐसी साउथ की फिल्म बन गई है जिस बारे में मैं आपको इस वीडियो में बता चुका हूं बाकी कमल हैसन की तरफ से तो उनके फैंस के लिए काफी बड़ लेकिन ओवर बजट इस फिल्म को सिर्फ बड़ा बड़ा कहकर बड़ा बनाते हैं बलकि जिसमें असल माइने में तो ये फिल्म मेरी नजर में पूरी तरीके से डूप चुकी है जिन से हटकर अब इस फिल्म की रेटिंग्स की बात की जाए तो सिंपल बातेंगे जादा ड क्यों ना हुआ हूँ बट सी प्लेस की कैटेगरी में तो रखी सकता हूँ जिन सब पर अब बनती है आप की राय जो आप मुझे कमेंड में लिख करके बता सकते हैं बाकी मैं हूँ अजीज मुवी स्टॉक शो चैनल लाइक शार सब्सक्राइब भूलना मत मिलूँगा जल् झाल